Welcome friends, आज हम लोग यह जानेंगे कि अहलीन शौल्टर अपने work 20 years on A literature of their own revisited में क्या कहना चाहती हैं तो यह जो किताब है A literature of their own यह अहलीन शौल्टर कर और अब इसको यह revisit कर रही है तो वो क्या कहती हैं तो सबसे पहले तो हम लोग अहलीन शोवाल्टर के बारे में जानते हैं तो ये फोटो जो आप देख रहे हैं ये अहलीन शोवाल्टर की है ये American Literary Critic थी, Feminist थी और इन्होंने गाइनो क्रिटिसिजम के कॉंसेप्ट को डिवलप किया गाइनो क्रिटिसिजम क्या होता है? It is the study of women as writers गाइनो क्रिटिसिजम इस वर्ड को भी अहलीन शोवाल्टर ने कोईन किया और इसके कॉंसेप्ट को भी अहलीन शोवाल्टर नहीं दिया जिसका मतलब होता है study of women as writers तो अब इनके किताब A Literature of Their Own जो की किताब इनोंने लिखा था और अब उसको वो revisit कर रही है इसके बारे में जानते हैं तो ये किताब एन शोवाल्टर की है जिसको की पहली बार 1977 में publish किया गया and it set the stage for feminist literary studies यानि कि इससे पहले feminism ये जो literary study है, literary theory है इस बारे में जादा चर्चा नहीं हो रही थी इसी किताब ने इसका एक तरह से stage set किया feminist literary studies का stage set किया इस किताब ने and the book uncovered the long but neglected tradition of women writers in England यानि कि England में जो women writers थी जो काफी लंबे समय से लिख रही थी लेकिन उनके works को उतना consideration नहीं मिल पाता था वो neglect कर दिया जाता था, उस बारे में Helen Schalter ने लिखा है तो अब जानते हैं 20 years on a literature of their own revisited के बारे में जो कि आपकी syllabus में है तो basically इस पे इन्होंने दो चीज़ों के बारे में दिखा है एक में उन्होंने ये लिखा है एक पे नहीं, एक पार्ट में मैं ये बताने जा रही हूँ कि कैसे ये, क्या चीज़े हैं जो इनको motivate करती हैं इस किताब को लिखने में यानि क्यों इनका मन करता है कि वो ये किताब लिखें and finally उसके title में क्या cut shorts होता है और फिर वो publish होता है तो यहां तब की journey जो इन्होंने बताई है वो मैं एक पार्ट में deal करने वाली हूँ और second part में मैं ये बताऊंगी कि critics का, जब इनका work published हो गया तो critics का क्या influence रहा critics ने क्या comment किया इनके किताब की उपर तो in 1965 when I began to do research for my PhD dissertation on Victorian women writers feminist criticism did not exist 1965 में जब मैं PhD dissertation को submit करने के लिए research कर रही थी dissertation क्या होता है कि जब आप कोई university degree के लिए कोई assignment finally submit करना रहता है जिसमें कि आप अपने पढ़ाए अपने पढ़े हुए किसी topic के उपर में एक long writing लिखते हैं उसको बोलते हैं dissertation तो जब ये PhD के degree finally PhD जब इनको degree मिलने वाली थी and final exams होने वाला था तो उस समय इन्होंने एक dissertation submit करना था इनको और research work submit करना था तो इन्होंने topic choose किया Victorian women writers और तब feminist criticism अस्तित्व में नहीं था it did not exist Virginia Woolf's letters and diaries were scattered and unpublished उस में Virginia Woolf के बहुत सारे letters और diaries बिलकुल बिखरे वे थे और उनको published नहीं किया गया था Scholars जो है वो Elizabeth Gaskell को Mrs. और Frances Burney को Fanny बुलाते थे Elizabeth Gaskell और Frances Burney दोनों English novelists हैं तो उनका भी नाम जो है वो उतना फैला नहीं था वो भी उतना popular नहीं हो पाई थी उनके works को भी उतना consideration अभी तक नहीं मिला था Noven edited women's studies journals और compiled bibliographies of women's writing तो women के studies के ऊपर कोई journals नहीं लिख रहा था कोई women writing के ऊपर bibliography compile नहीं कर रहा था यानि feminism उसमें नहीं था feminist writers को उसमें महत भी नहीं दिया जा रहा था तब इन्होंने इस topic को choose किया I had chosen my thesis topic in part out of lingering angle at my undergraduate college Bryn Mawr Bryn Mawr इनके college का नाम था जहां से इन्होंने graduation pass किया अपना तो वहाँ पे where English majors were required to read every 10th rate male romantic poet and Elizabethan dramatist but dramatist but virtually no women and in part out of my own devotion to the Victorian women writers तो इनके इस college में इनके Bryn Mawr college में English majors को यानि जो भी graduation की degree हासल कर रहे थे English honors में उनको English majors कहा जा रहा है तो वहाँ पे इन लोगों को हर 10th grade का male romantic poet और Elizabethan dramatist को पढ़ना पढ़ रहा था पट किसी भी woman writer को ये लोग को study नहीं करना था इनके syllabus में ही नहीं था कि ये लोग किसी woman writer का भी novel लिखावा या उनका कुछ लिखावा पढ़े तो इनको इस बात पर बहुत गुसा था बहुत अंगर था तो इसलिए उन्होंने ये topic चूज किया Victorian women writers और दूसरा कारण क्या था out of my own devotion to the Victorian women writers इन्होंने Victorian women writers को कभी पढ़ा होगा तो वो काफी devoted feel करती थी काफी उनको उनका work अच्छा लगता था तो इसी लिए भी उन्होंने इस topic को चूज किया Professional opportunities for academic women seemed so limited in the mid 1960s that I felt paradoxically free to write about the books I liked rather than the ones most likely to get me a job तो academic women के लिए यानि जो women उसमें पढ़ लिख रही थी graduation की degree हासिल कर रही थी और भी जो university degrees achieve कर रही थी उनके लिए भी academic women के लिए भी mid 1960s में professional opportunities बहुत limited थी बहुत कम थी इसी लिए इनको लगा कि इनको ना तो इनको अपने पसंद के बारे में लिखना चाहिए जो इनको पसंद है वो लिखना चाहिए क्योंकि job तो ऐसे भी जोब मिलने का जो probability है वो तो ऐसे भी बहुत limited है बहुत कम है तो क्यों उस चीज के बारे में लिखे हैं जिनसे की इनको job मिले बलकि इनको उसको लिखने का मन किया जिसको इनको लिखने का मन है जो इनको पसंद है क्योंकि इनको पता है कि जिस चीज को इनको job पाने के लिए लिखना चाहिए अगर वो ऐसा लिखेंगी तो भी job मिलने का chances बहुत कम है By 1970 As the issues in my work and my life took on new meaning in the light of feminism I began to envisage a much bolder critical undertaking than my thesis तो 1970 आते आते मेरी जिन्दगी एक नया turn ले रही थी feminism के light में यानि कि क्योंकि मैं बहुत सारे women writers को पढ़ रही थी बहुत सारे feminists को पढ़ रही थी तो मेरी जिन्दगी भी बदल रही थी मुझे भी हिम्मत मिल रहा था और मैं bolder critical undertaking लेना चाह रही थी यानि कि जो Victorian women writers के ऊपर मैं dissertation submit कर रही थी अब इनको और कुछ bolder task करने का मन कर रहा है and to imagine a literary criticism that would do for the history of women's writing तो इनका मन किया कि अब ये women's writing का एक history लिखे what Northrop Frye had done for Canadian literature और even what Perry Miller and F.O. Mathieson had done for American literature तो Northrop Frye ने जो Canadian literature के लिए किया उसका history लिखकर या F.O. Mathieson और Perry Miller ने जो American literature का history लिखा तो उसी तर्ज पर shelter चा रही है कि वो women's writing का historic है At Princeton, Ann Douglas had become the first woman in the English department तो Princeton में Ann Douglas जो है वो English department में नियुक्त होने वाली पहली woman बन गई Maybe as a lecturer तो we spent long hours talking about our work and arranged a deal तो हम लोगोंने काफी लंबे समय तक अपने work के बारे में सोचा और हम लोगोंने क्या range किया कि she could have American women writers and I would have the British यानि कि जो ये history लिखने का बात है women's writing का तो उसमें मैं British women writers को study करूंगी और जो Ann Douglas है जो अब English department में आई है अभी first woman है वो American women writers के उपर study करके लिखेंगी in the cold dark winter of 1973 the notorious British year of strikes, labor struggles, systematic power blackouts I even read sometimes by candlelight तो 1973 में ये ब्रिटन में थी क्यों? क्योंकि इनको British women writers के work को study करना था तो 1973 के cold dark winter में जिस साल 1973 जिस साल बहुत सारे strikes हुए थे बहुत सारे labor struggles हुए थे और बहुत सारे systematic power blackouts हुए थे उस समय कई बार इनको candlelight में भी पढ़ना पड़ा मुमबत्ती जला कर भी इनको women writers को, British women writers को पढ़ना पड़ा following Ann Douglas example I started to buy Victorian women's novels second hand from street markets and shops and to build my own collection तो ये Ann Douglas के example को follow कर रही थी Ann Douglas वहां पर क्या कर रही थी अमेरिका में वो American women writers के जो novels हैं उनको second hand bazaar से खरीद कर पढ़ रही थी और अपना एक collection बना रही थी तो उसी तरह show order भी Victorian women के novels को Britain में second hand खरीद रही थी और पढ़ रही थी और अपना एक collection बना रही थी दोनों क्यों ऐसा कर रही थी और writing the history of women's writing When I returned from London I sent the manuscript to Princeton University Press and they accepted it with some substantial cuts half on the chapter on Virginia Woolf तो जब मैं लंडन से वापस आई और मैंने Princeton University Press को अपना ये script भेजा जिसमें कि मैंने उन सारे writers के ऊपर अपना जो research work है उसको लिखा था तो उन लोगों ने Virginia Woolf जो writer है उनके works उनके ऊपर जो मैंने लिखा था उनमें बहुत सारे cuts किये With a long reading of The Voyage Out The Voyage Out जो है वो भी Virginia Woolf का ही एक novel है Bit the Dust and their titles committee changed my working title from the female tradition in that English novel to a literature of their own तो ये जो committee थी जो की इस बात पर decide कर रहे थी जो titles committee थी कि भाई title कौन सार है गा इनके work का उन्होंने इनके title को change कर दिया इन्होंने title रखा था the female tradition in the English novel इसको change करके उन लोगोंने title लिखा a literature of their own और ये phrase उन्होंने कहां से लिया a phrase that took from a statement by John Stuart Mill whom I quote on the first page in the third sentence of the book मैंने अपने इस किताब के पहले page के तीसरे sentence में John Stuart Mill के एक quotation को लिखा है John Stuart Mill कौन है? John Stuart Mill ने एक बहुत ही popular theory दी है utilitarianism की जिसमें की वो कहते हैं कि वो action अच्छा होता है जिससे happiness मिलता है और वो action जो pain की तरफ ले जाए जिससे pain होने वाला है वो गलत है तो इस तरह का theory था utilitarianism का जिसको की John Stuart Mill ने popularize किया वो उनके theory popular हुई तो उनका ये जो quote है जो ये लिखती है अपने first page के third sentence में if women lived in a different country from men and had never read any of their writings they would have a literature of their own यानि कि अगर women, men जहां रह रहे हैं उनसे बिलकुल अलग एक country में रहती और उन लोगों ने कभी men के द्वारा लिखी गई किसी भी work को नहीं पढ़ा होता तो उनका एक अपना ही literature होता they would have a literature of their own तो इसी quotation से ये जो phrase है a literature of their own इसको लिया like titles committee ने और इस arranged shelter का dissertation का जो title है वो ये रख दिया I like the new title because this sentence from Mills the subjection of women was my departure point तो इनको ये पसंद आया जो कि John Stuart Mill के work the subjection of women से लिया गया था लिया गया था और इनको shoulder ने इनको अपने first page में quote भी किया था it raised the issues of nationality, subculture, literary influence and literary autonomy I had attempted to theorize तो वो ये जो title है इन तरह की issues को raise करता है जैसे की nationality, जैसे की subculture, जैसे की literary influence और literary autonomy तो literary autonomy क्योंकि यहाँ पर women के autonomy के बारे में बात किया जा रहा है कि अगर वो men का कोई भी writing नहीं पढ़ रही होती तो उनका अपना एक literature होता तो autonomy की बात आ गई nationality के बात आ गई क्योंकि John Stuart Mill जो हैं वो भी Britisher थे और जो women writers को British women writers के बारे में शोल्टर ने लिखा है वो भी British women writers हैं तो nationality की बात आ गई सबकल्चर की बात आ गई literary influence और literary influence की बात क्यों आ गई क्योंकि feminism के बात हो रहा है और men writing से influence होने का बात हो रहा है तो literary influence भी आ गया तो इन सब चीजों को ये title जो है इन सारे चीजों को raise करता है और साथ ही in the word there rather than are it emphasized my own cultural distance as an American from the English women I discussed तो ये जो word है there ये इस बात पर भी emphasize करता है कि जो मेरा distance है क्योंकि मैं एक American woman हूँ और मैंने British women writers के work को study किया है तो ये जो distance है इसको भी ये word दिखलाता है कि a literature of their own तो दो मतलब है एक तो ये distance from being an American ठीक है तो British women writers से चोंका distance है और दूसरा ये कि John Stuart Mill ने subjection of women में इस quote को लिखा है कि if women had lived in a different country and they had not read any of the men's writings then they would have a literature of their own तो ये John Stuart Mill का quote है जिसको की इन्होंने अपने work के first page के third sentence में quote किया तो ये दोनों ही meanings है तो friends ये था इसका first part और अब next part पर हम लोग ये जानेंगे कि इनके work के ऊपर critics ने क्या-क्या comment किया thank you friends